सो हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब मेरा नाम है अक्षय पांडे और आज मैं आपके सामने के लिए आ गया हूँ करने वाला हूँ पेस्ट मोडल है अगर आप एक्षवी 300 लेने की सोच रहे हैं पहले मैं आपको कुछ इमिजस दिखा देता हूं एक्षवी 400 फेसलिफ्ट की जो लीक हुई है जैसा कि देखने से समझ में आ रहा है यार कुछ बहुत जादा चेंज नहीं है शायद से connected tail lamp वगरा कर दिया है और height वगरा भी सब सेम है dimensions भी सेम है कुछ बहुत जादा चेंजज नहीं है में W6 में बात करी जाए फ्रेंड में आपको यहां पे lights वगरा से देखने को मिल जाती है और case का पुरा look आ रहा है मैं फ्रेंड से भी बात करूं तो बहुत जादा उसमें changes नहीं है शायद से थोड़ा वा design वगरा बदल ले और 180 mm की ground clearance है same ground clearance almost उसमें भी है देखने को मिल रही है टाइर साइस वगरा भी उसमें सेम ही देखने को मिल रहा है जो अपने 2023 वेरेंट में था वही वेरेंट उसमें भी देखने को मिल रहा है वही टायर साइज यहां पे आपको देखने मिलता सो लाइंच का एल्ओवी यह मेरे सामने W6 मॉडल है जिसका एक शोरूम प्राइस दस लाग रुप है सबसे वैल्यू फॉर मनी मॉडल है यह W2 भाई बेस मॉडल था जिसका मैंने अपने चैनल पर रिव्यू डाला हुआ है यह फुली एसरीज लोड़ेड गाड़ी है अब देख सकते हैं यह इसका पूरा साइड से लोक आ रहा है यहां पर आपको फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है अब यह इसका बैक का लोग जैसे मैंने बैक की इमिज़ दिखाई थी यार सिर्फ ना आप क्ष्ट ऐसे जादा नहीं अब इसकी की बात कर लो पहले वाइं इसको अनलॉक कर लेते हैं लॉक और यहां पर सरे जैसे इसको उनलॉक किया यहां पैक में वैपर देखने को नहीं मिलता अब बाथे इसके बुट्स पे्र पे यार मेरी पिछली वीडियो पर बहुत ज कर रही है जो इंजन की पावर है जो लॉंग टर्म पेनिफेट जो रोड प्रेजन्स है यार और कोई गाड़ी इस प्राइस पे मेरे हिसाब से आज के टाइम में नहीं प्रोवाइड कर रही है और यह इसके पाकिंग सेंसर्स और रिवर्स कैमरा तो उसको नजर रखते हुए सो अब चलते हैं इसका आगे से देखते हैं इसका ही इंजन एगरा कि इंजन वर इसका कितना पाउफुल है किसा दिनी की इसमें पेट्रोल डीजल दोनों बेखने को बलती है 1200 cc लेके 1500 cc तक कि यह आपको देखने को मिलेगी mileage की अगर बात करी जाए तो भाई डीजल में 18 का mileage दे रही है 18 से बीच के बीच में और पेट्रोल में 12 से 15 की बीच का सो डीजल वेरिंट इसका बहुत value for money है मतलब like best है मेरे हिसाफ से अगर आप डीजल वेरिंट के साथ जाना चाहते हैं अब चलते हैं इंटीर में अगर मैं बात करूं कुछ जादा expectations मुझे नहीं है change की थोड़ा सा जैसे leaked images आई है मतलब काफी resources से सो जैसा कि मुझे लग रहा है कि में भी कुछ जैसा Grand Vitara वागरा में किया गया है वो चीजे इसमें भी हो सकती है मतलब वैसे infotainment system शायद से इसमें इसमें इंस्टॉल किया जा सकता है Grand Vitara में या Toyota की Urban Cruiser High Rider वगरा में भी ठख लीजे आप उस तरीके से सो अब बैठते हैं भाई एक CV300 के अंदर और जैसे इस गाड़ी के अंदर बैठे हैं भाई कि फील तो है यार काड़ी तो मस्त है मतलब मैं एनीडे इस गाड़ी को पसंद करता हूं मेरे पास 10 लाग हो और मुझे गाड़ी लेने भेजा जाए आइल पिक दिस वान एनीडे सो यह लीग डिमेज आई है कुछ ऐसे इसके इंटीरियर्स की जो की एकदम हाई राइडर की तरीके लग रहा है या ग्राइड विटार की तरीके यह इसके रिवर्स कैमरा की क्वालिटी और यह इसका कुछ इंफोटेन्मेंट कि साइड में आपके क्से देखने को बलेगा और यह इसका इंट्रुमों है यहाँ पेरेंके कंट्रोल्स सारे देखने का मिलते हैं ये इसका मैनूल गेर बॉक्स, आटमाटिकन भी देखने को मिलती है ये इसके वाइपर के कंट्रोल्स, इसके लाइट की कंट्रोल्स, नहीं से आप लाइट वगड़ा भी अज़स्ट कर सकते हैं ये अब इंटीर की यार बहुत लोग बोलते हैं थोड़ा उट्डेटेड है, अपडेट करना चाहिए महिंद्रा को तो हाँ, एक स्यूवी 300 जो फेसलिफ्ट आ रही है उसमें अपडेट करेंगे, ये इसमें थोड़ा बत वीचर्स आपको देखने को बल जाते हैं, गूगल म मैप्स, क्रोम, एंड्रोइड ओटो अगरा, ये सब यहां पर है, गूगल मैप्स को बंदकर इसको, यहां पर ग्लववोक्स आपको देखने को मिलता है, डीसेंट स्पेस के साथ, ये यहां पर आपको संशेट्स रखने के जगे मिल जाती है जोड़ी सी, और इधर आपको अब मेन मुद्दावाई संरूफ, सबसे वैल्यू फॉ मैनी चीज, यहां पर आपको संरूफ भी देखने को मिलता है, ये डवलू सिक्स मॉडल क्यों जस्टिफाई कर रहा है, वैल्यू फॉ मैनी अपने आपको, ठीक ठाक स्पेसे वाई, बहार निकलने के लिए भी निकल सकते हैं, आला कि निकलना निचे एक अभी चलती ही गाड़ी में, अब यहां इसको मैनुवली बंद कर सकते हैं, सीट वगरा की क्वालिटी करे जाए बढ़ा लेदर फिनिश में फैब्रिक अच्छा यूज किया गया है, यहां पर आपको पूरा मैनुवली एसी कंट्रोल् साइड में आपको दिया गया है एक आमरेस्ट, जहां पर स्टोरेज भी है थोड़ी सी, दो कपोल्डर्स, मैनुवली एक हैंडब्रेक को अगर अज़स्ट करने के लिए यह इसके पूरे अगर किसी को ऐसा लग रहा है कि मतलब यार मुझो थाइटेक इंटिरियर चाहिए यह वो जा सकते हैं वेट कर सकते हैं तोड़ा सा लेकिन जिनको है कि भाई मुझे इतना नीफारक पड़ता काड़ी अच्छी होनी चाहिए, ड्राइव अच्छी होनी चाहिए, एक्स्पी तो ड्राइव देखको पड़ति हैं एक कशल्राग पीछे पिछे थे देखते हैं पीछे में डाऊ-क्रीज और वो फिख य Earnॐ विड़ तो यह इस आपको ज्यादा कुछ मारा बाटल डल्डर मेरर केविन बीछे सबाई मस्क लग रहा है इसका इंटीर ना से इसे वाइट में ब्लाक के साथ यह इसका बूरा आपको ग्राइड यह इस देखने को बिल जाएगा दो हैटर रिए हुए इसर और लेगरूं की बाद करें रि घ्रप अच्छा सबश्के सांद सांद मेरी हीड के साप से 5 गारा के साफ से चाप से आप देखने को मिलता है आगे अब युद्ट पने इसाफ से एज जिस करी वी सो पीछे टीक टॉक सबसे तीन लोग तो आरां से चाथ सकते को अब्रेस नहीं है यहां पर यह एक जायद से अब यह डिस्प्ले वाली है तो तस लोग आते होंगे दिद्बर में इसको देखने एनिवे सो भाई यह था एक सीवी 300 का डबलू सिक्स मॉडल का रिव्यू अक्षे पांडे की तरफ से एंड उन लोग को